सबसे पहले उचित सर, मैं आप ही के पास आना चाहूंगा और समझना चाहूंगा, यदि एक दशक की बात कर लें तो गरियाबंद के सुपेबेड़ा और आसपास के दर्जन भर ऐसे गांव हैं सर जो कि लगातार दूषित पानी की वजह से परेशान है। बात भले बीजेपी की सरकार की करें या कांग्रेस सरकार की कर लें, समस्या जस की तस बनी हुई है। और अब जाकर यह स्थिति आ गई है कि ग्रामीण सी एम हाउस पहुंच रहे हैं, मुलाकात करने की कोशिश कर रहे हैं। सत्तर से ज्यादा लोगों की मौत हो गई, लेकिन सरकार ने अभी तक इस दिशा में कदम आखिर क्यों नहीं उठाए?
देखिए, सहनशील सहनशीलता की पराकाष्ठा है कि दोनों ही सरकार इसका कोई सॉल्यूशन नहीं निकाल पा रही है। पिछले एक दशक से ये हो रहा है और आप लगभग पचहत्तर बता रहे हैं। वहां पे ग्राउंड जीरो से जब हम लोग देख के आए तो एक सौ छब्बीस से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं और आप सदन में बोल रहे हैं कि इस प्रकार के किसी से किसी की मौत नहीं हुई लास्ट ईयर। इस तरीके का जो वक्तव्य जा रहा है कि बड़ा आश्चर्य की बात है। लोग सुबह आ रहे हैं, सी एम से मिलने आ रहे हैं और आप देखिए कि ये जो चीजें हो रही है ये फेलियर ऑफ ब्यूरोक्रेसी है, फेलियर ऑफ लीडरशिप है, फेलियर ऑफ गवर्नमेंट है कि आप दस साल से पानी जैसी समस्या का समाधान नहीं निकाल पा रहे हैं। ये अकर्मण्यता जैसे बड़े बड़े शब्द अभी मैं सुन रहा था आप ही के यहाँ जो नेता प्रतिपक्ष कह रहे थे, लेकिन ये केवल नहीं समझता कि ये कहीं कांग्रेस की कमजोरी है, कांग्रेस ध्यान नहीं दे रही है। भारतीय जनता पार्टी ने भी इसको आठ साल झेल के रखा।
जी।
भारतीय जनता पार्टी ने भी क्या किया, कांग्रेस को भी दो साल हो गए, राज्यपाल महोदय भी वहां होके आई है। हमारे जो बड़े संजीदा मंत्री है, बड़ा आश्चर्य की बात है जी कि हमारे बड़े प्रदेश के बड़े संजीदा मंत्री हैं, वो वहां कुछ नहीं कर पा रहे हैं। ये हालात है कि इच्छा मृत्यु लेके लोग आ रहे हैं। मतलब मैं समझता हूँ कि आज छत्तीसगढ़ का बड़ा दुर्भाग्य का दिन है। कल जो नौ गांव से जुड़ी, केवल सुपेबेड़ा नहीं है, सैदमुड़ा है, मोटरापारा है, सागुनबाड़ी है, कुमारगुड़ा है, कोकसरा है, केरलीगुड़ा, निष्ठीगुड़ा, तमाम ऐसे गांव हैं जो इस एरिया में क्या कर रहे हैं वहां के विधायक, क्या कर रहे हैं वहां के नेता, क्या कर रहे हैं प्रभारी मंत्री, क्या इसीलिए इनको बैठाला गया है?
हम्म
इनसे जवाब मांगना चाहिए। जो आज इसके जिम्मेदार केवल वहां की जनता नहीं, इसके जिम्मेदार वो जो भुगत रहे हैं उसके जिम्मेदार वहां के प्रभारी मंत्री है, उसके जिम्मेदार वहां के विधायक है, उसके जिम्मेदार वहां के सांसद है, जितने भी जनप्रतिनिधि है कर क्या रहे हैं? केवल अपनी रोटी सेक रहे हैं, केवल भ्रष्टाचार कर रहे हैं और बड़ी बड़ी योजनाएं केवल वहां पे आप ला रहे हैं ये बताने के लिए हम कुछ कर रहे हैं। बड़ा राष्ट्रीय मुद्दा है ये कि वहां पे आप किडनी, वहां पे आप देखिए जी, वहां पे अभी अभी ये जो प्रॉब्लम किडनी की नहीं रही, ये सामाजिक ये प्रॉब्लम परिवर्तित हो गई है।
जी।
वहां पे लोग अपनी बेटी नहीं दे रहे हैं, सामाजिक समस्या अलग खड़ी हो रही है, लोग वहां से बेटियां नहीं ले रहे, शादी ब्याह सुपेबेड़ा और उस एरिया में बंद हो गए। ये अजीब एक समस्या उठ के आई है। क्या बड़े बड़े फंक्शन बनाने के लिए तो नहीं था, बर्थडे बनाने के लिए कोविड नहीं था, बड़े बड़े राजकीय राष्ट्रीय आपको पर्व मनाने के लिए कोविड नहीं था, सुपेबेड़ा में पानी देने के लिए, फाइल मूव करने के लिए आपको कोविड है। बहुत गलत बयानबाजी कर रहे हैं आज कांग्रेस के प्रवक्ता और कोविड का और केवल बहाना ले रहे हैं आप कि आप कोविड के कारण फाइल रुक गई, जबकि मंत्रालय चालू है, कार्य चालू है। अरे कोविड के कारण ये आप अगर कोविड में काम करना चाहते हैं तो इस काम को सबसे पहले प्रायोरिटी में होना चाहिए। उस काम को आप कोविड का, आप बताइए कोविड के कारण कौन से काम रुके हैं? क्या किसी का बर्थडे बनाने रुके हैं? क्या जितने भी तीज त्योहार, पोला, तीजा सब बनाने के लिए नहीं हुए काम? सब हुए, बड़े बड़े पर्व मनाए गए हैं, बड़े बड़े पंडाल लगाए गए हैं।
बिल्कुल। हम्म।
क्या आपको तीजा पोला बनाने के लिए तब आपको कोविड नहीं था? लेकिन ये आप सुपेबेड़ा के लिए आपको आगे कोविड है, ये एक्सक्यूज मत दीजिए अमित जी। दो साल सत्ताईस महीने हो चुके हैं, कब तक आप भाजपा को गाली देते रहेंगे? कब तक आप भाजपा के लिए बोलते रहेंगे कि आप भाजपा ने नहीं किया, भाजपा ने नहीं किया? जिम्मेदारी आपकी है, जिम्मेदारी लीजिए। देखिए, उम्मीद पर दुनिया कायम है। मैं एकदम मैं इस बारे में पूरे नेगेटिव नहीं हूँ और मैं समझता हूँ कि अगर इन लोग चाह ले तो ये चीज संभव है कोई भी सरकार द्वारा। आज सत्ता में कांग्रेस है, अगर ऐसा चीजें अगर होती है तो बहुत अच्छी बात है। अगर अमित श्रीवास्तव जी आज ये वादा करते हैं कि हम इसकी इसके लिए संजीदा है, हमारी सरकार संजीदा है, तो हमारी शुभकामनाएं उनके साथ है। आप जाइए, लेकिन ईमानदार प्रयास आपके होना बहुत जरूरी है, क्योंकि केवल भाषणबाजी से आप काम नहीं होगा, जमीनी काम करने की अति आवश्यकता है। और आप तो आपको ज्यादा अनुभव है, आपने मुद्दे उठाए थे विपक्ष में रह के, आप जानते हैं कि समस्या।